स्वागत है आपका अपने YouTube channel green line solution पर और आज लेकर आए हैं प्रतिशत का कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। देखिए यहाँ पर ये फर्स्ट प्रश्न है, सुरेश चौबीस सौ रुपया कमाता है तथा छः सौ रुपया की बचत करता है, तो उसकी आय तो उसकी जो यहाँ पर होगा आय का कितना प्रतिशत खर्च हो जाता है, ठीक है, उसकी आय का जो है कितना प्रतिशत खर्च हो जाता है। तो देखिए सबसे पहले वो कितना कमा रहा है, चौबीस सौ रुपया कमाता है और बचत कितना करता है, छः सौ रुपया बचत करता है। तो खर्चा कितना है उसका आराम से हम लोग निकाल सकते हैं, उसका खर्च निकाल सकते हैं। देखिए खर्च ये चौबीस सौ रुपया में घटा देंगे छः सौ रुपया तो क्या निकल जाएगा, ये खर्चा निकल जाएगा अठारह सौ रुपया वो खर्च करता है। मतलब यदि आपको बोल दें हम कि आप पचास रुपया कमा रहे हैं और आप पाँच रुपया की बचत करते हैं तो खर्चा कितना हो गया आपका, पैंतालीस रुपया खर्चा हो गया, ठीक है। उसी तरह यहाँ पर ये चौबीस रुपया कमा रहा है और छः सौ रुपया की बचत करता है, बचाता है, तो उसकी आय का कितना प्रतिशत खर्च हो जाता है, जो ये कमा रहा है चौबीस सौ रुपया उसका कितना प्रतिशत जो है खर्च हो जाता है, क्योंकि देखिए अठारह सौ रुपया खर्च हो जाता है। तो इसको निकालने के लिए जब भी इस तरह का प्रश्न आए तो इसको निकालने के लिए देखिए क्या करेंगे, खर्च अगर निकालना हो वो भी किसमें, प्रतिशत में, तो सिंपल ये देखिए खर्च कितना आया हम लोग का अठारह सौ, ऊपर में लिख दीजिए अठारह सौ और नीचे देखिए कितना रुपया कमाता है, ये चौबीस सौ रुपया कमाता है, और गुना कर दीजिए सौ, आपका आंसर तुरंत आ जाएगा। इसको काट दीजिए, देखिए यहाँ से काट सकते हैं छः तिया अठारह, छः चौक चौबीस, चार पच्चीस है, यहाँ कितना हो जाएगा सौ, और ये देखिए पच्चीस तिया कितना हो गया पचहत्तर परसेंट। जो भी आंसर आएगा परसेंट में आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर खर्च जो है परसेंट में निकाल रहे हैं, पचहत्तर परसेंट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। ये क्वेश्चन नंबर टू है, इसको आप लोग करिएगा, इसको होमवर्क छोड़ देते हैं, आप कमेंट में इसका आंसर बताइएगा। मुकेश छत्तीस सौ रुपया की कमाई करता है तथा छः सौ रुपया की बचत करता है, तो उसकी आय का कितना प्रतिशत खर्च हो जाता है, ठीक है। चार ऑप्शन दिया गया है, ये ऑप्शन में से जो ऑप्शन होगा आप कमेंट में बताइएगा कि सर इसका ऑप्शन ये होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये देखिए हम लोग का नेक्स्ट प्रश्न है, इसमें बोल रहा है एक दस सेंटीमीटर लंबी छड़ी को मापते समय, ठीक है, मापते समय गलती से मैंने उसकी लंबाई 10.1 सेंटीमीटर पढ़ी। मतलब कोई लड़की है जब वो माप रही थी, ठीक है, लंबाई को छड़ी का, तो गलती से उसने क्या किया कि जो 10.1 सेंटीमीटर पढ़ा, ठीक है, किसको, 10 सेंटीमीटर लंबी छड़ी को कितना पढ़ लिया, 10.1 सेंटीमीटर पढ़ी, तो गलती का प्रतिशत कितना हुआ, तो कितना प्रतिशत का गलती हुआ, ठीक है।
इस तरह का प्रश्न जब भी आएगा गलती का प्रतिशत, सबसे पहले गलती निकालेंगे कि कितना गलती हुआ था। ओरिजिनल में कितना था, दस सेंटीमीटर, और पढ़ कितना लिया, दस पॉइंट एक सेंटीमीटर। तो इसका गलती जो हुआ है इसको निकालेंगे तो क्या करेंगे, दस पॉइंट एक में दस घटा देंगे, बड़े वाला में छोटा घटाएंगे हमेशा। तो यहाँ पर देखिए आ जाएगा हम लोग का जीरो पॉइंट वन सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। इतना सेंटीमीटर इसका गलती आ गया। अब इसका गलती का प्रतिशत चाहिए हम लोग को, गलती प्रतिशत निकालना है यहाँ पर, गलती प्रतिशत। तो देखिए क्या करेंगे, कितना गलती हुआ था, जीरो पॉइंट वन, और नीचे मतलब देखिए कितना इसका ओरिजिनल कितना होना चाहिए था, दस, गुना कर दीजिए सौ से, आराम से निकल जाएगा। तो देखिए यहाँ से एक कट से एक कट गया, दस से यहाँ पर गुना होगा तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, वन, ये वन आ जाएगा, और ये वन आ गया तो देखिए वन लास्ट में परसेंट हुआ, वन परसेंट ही क्या हुआ, इससे गलती हुआ। कौन ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर, ये देखिए option number C, one point one के बाद ये दशमलव के बाद जीरो का कोई वैल्यू नहीं रहता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। ध्यान रखिएगा इस तरह निकालना रहे तो कितना गलती हुआ था वो गलती निकाल के ऊपर में रखिएगा, ओरिजिनल क्या था नीचे रखिएगा, गुना सौ कर दीजिएगा, गलती का प्रतिशत निकल जाएगा, ठीक है। जिस तरह अभी हम लोग पिछले क्वेश्चन में निकाल, देखिए ये फर्स्ट प्रश्न में निकाले थे, खर्च का प्रतिशत मांग रहा था तो कितना वो रुपया वो खर्च करता है, कितना रुपया खर्च कर रहा है, तो अठारह सौ रुपया खर्च कर रहा था, कितना रुपया से पूरा उसका कितना कमाने का कितना था, चौबीस सौ रुपया रखें और गुना सौ कर दीजिए। इस तरह से निकालें, इसको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न थ्री बोल रहा है दो उम्मीदवार के बीच किसी चुनाव में कुल बीस हजार मत डाले गए। कोई चुनाव है जिसमें बीस हजार वोट डाले गए, जीतने वाले उम्मीदवार को कुल मतों के साठ परसेंट मत प्राप्त हुए। मतलब जो जीत रहा था उसको इतना वोट डाला गया था बीस हजार, जिसमें से इसको कितना मिला, साठ परसेंट मत प्राप्त हुए। तो हारने वाले उम्मीदवार को कितने मत प्राप्त हुए थे, ठीक है। तो देखिए इसको कंसेप्ट से बनाते हैं पहले, उसके बाद ट्रिक बता देते हैं इसका। देखिए कंसेप्ट से बनाइएगा तो बीस हज़ार का, बीस हज़ार का जो है उसको कितना मिला था एक उम्मीदवार को, जीतने वाले को साठ परसेंट मत प्राप्त हुए, जीतने वाले को साठ परसेंट, दो हज़ार का ये सॉरी बीस हज़ार का साठ परसेंट निकालेंगे बटे सौ कर देंगे, दो जीरो से दो जीरो चला गया। यहाँ पर देखिए छः दूना ये बारह हो गया और दो और एक तीन जीरो यहाँ पर बचा हुआ है, मतलब ये ये बारह हज़ार ये वोट लाया था। ये देखिए जीतने वाले कितना में से बीस हज़ार में ये बारह हज़ार वोट लाया था, तो बारह हज़ार वोट ये लाया था, कौन लाया था, ये उम्मीदवार, जीतने वाला उम्मीदवार लाया था। बोलता है हारने वाले उम्मीदवार को कितने मत प्राप्त हुए, जब बीस हज़ार यहाँ पर वोट डाला गया था जिसमें से जीतने वाला ने बारह हज़ार ले आया, तो शेष जो बचा होगा आठ हज़ार वो किसने लाया था, तो वो हारने वाला ने लाया था, ठीक है। तो इसको इस तरह से डायरेक्ट हम निकाल सकते हैं कि आठ हज़ार वोट। इस तरह का एक ट्रिक याद रखिएगा जब भी निकालना हो तो देखिए कितना मत था, तो ये बीस हज़ार लिख दीजिए। और यहाँ पर देखिए कितना परसेंट बोल रहा है, तो साठ परसेंट मत प्राप्त हुआ था जीतने वाला को, तो सौ में यहाँ पर साठ घटा दीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा जो आएगा सो, ठीक है। तो इसको देखिए कैलकुलेट कर सकते हैं, सौ में यहाँ पर साठ चला गया, यहाँ पर परसेंट लिखिए, सौ में साठ चला गया, यहाँ पर हम लोग का बचेगा चालीस परसेंट। परसेंट का मतलब बट्टे सौ, यहाँ से दो जीरो खत्म हो गया, चार दूना आठ, दो और एक तीन जीरो यहाँ पर आ गया, मतलब इतना वोट से वो प्राप्त हुआ था उसको, हारने वाला को इतना वोट प्राप्त हुआ था, कितना, आठ हज़ार वोट, ठीक है। तो आप जैसे भी निकालें आप इसको निकाल सकते हैं। कुल मत कितना था उसको लिख दीजिए, सौ में माइनस कर दीजिए जितना प्रतिशत से वो जीता था जीतने वाला को, माइनस करके परसेंट यहाँ कर दीजिए, आपका आराम से आंसर आ जाएगा। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप इस तरह से कंसेप्ट से बना सकते हैं। मान लिए हम देखिए ये मान ये पूरा वोट ही पड़ा था उसका, मानेंगे नहीं, यहाँ पर ये बीस हज़ार वोट पड़ा हुआ था, साठ परसेंट प्राप्त हुआ था किसको, जीतने वाले को, तो बीस हज़ार का साठ परसेंट निकालें तो बारह हज़ार आया। तो देखिए बीस हज़ार में बारह हज़ार ये जीतने वाला ले आया, तो बचा कितना, आठ हज़ार ही तो वोट बचा होगा। तो आठ हज़ार किसको, किसके पास गया होगा, हारने वाले के पास गया होगा, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट प्रश्न में बोल रहा है एक व्यक्ति के धन का बीस परसेंट खो गया, बीस परसेंट उसके पास व्यक्ति के धन का, धन कोई धन था उसका बीस परसेंट खो गया, शेष का जो है बोलता है पच्चीस परसेंट खर्च करने के पश्चात उसके पास जो है चार बटा अस्सी रुपया शेष बचे, तो उसके पास आरंभ में कितना धन था। तो देखिए इस तरह के प्रश्न को बनाने के लिए क्या करते हैं, बोल रहा एक व्यक्ति के धन का बीस परसेंट खो गया, मानते हैं उसका पूरा भाग वन है, धन का ये भाग है, ठीक है, वन मान लिए, इसमें बीस परसेंट खो गया, तो बीस परसेंट को क्या बोलते हैं, बीस बटे सौ, यहाँ परसेंट रहता है तो परसेंट को नीचे करेंगे तो सौ आ जाएगा, इसको काट दीजिए एक बटे पाँच आ जाएगा, ठीक है। तो इतना इतना उसका खो गया था, इतना भाग, ठीक है। तो एक भाग में जो खो गया उसको घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच में एक गया, चार बटे पाँच। ये उसके पास धन खोने के बाद इतना धन बचा हुआ था, उसका धन का पूरा भाग का, ये एक पूरा भाग था उसका, चार बटा पाँच भाग बचा हुआ था। अब बोलता है शेष का पच्चीस परसेंट खर्च करने पर, शेष मतलब ये जो बचा था इसका खर्च कर दे रहा है पच्चीस परसेंट, परसेंट का मतलब बटे सौ, इसको काट दीजिए, पाँच पच्चे पच्चीस, ये देखिए बीस पच्चे सौ कट गया, चार पंचे बीस कट गया, मतलब एक बटे पाँच। जब पच्चीस परसेंट इसका खर्च कर देता है किसका, चार बटे पाँच का, तब बचता कितना, एक बटा पाँच। मतलब इसके पास पूरा धन कितना था, एक भाग धन था, इसमें से एक बटा पाँच ही क्या कर रहा है यहाँ पर देखिए खो जाता है इसका, और खोने के बाद जो धन बचा था चार बटे पाँच, इसका भी पच्चीस परसेंट खर्च कर देता है, तो एक बटे पाँच मान लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए इसको जब एलसीएम करेंगे इसका तो ये कितना आ जाएगा, पाँच आ जाएगा, यहाँ पाँच जाएगा, माइनस एक माइनस एक, ये कितना आ जाएगा, पाँच माइनस दो, मतलब इसको सीधे लिख सकते हैं तीन बटे पाँच आ गया। इतना रुपया उसके पास अब शेष बचा था। तो देखिए हम पश्चात उसके पास चार सौ अस्सी रुपया शेष बचा, तो इसको तीन बटा पाँच, ये भी तो उसका भाग है, इतना बराबर कर देंगे शेष के, कितना रुपया है, चार सौ अस्सी रुपया है। तो यहाँ से उसका पूरा भाग यदि चाहिए तो यहाँ पर एक लिखेंगे और यहाँ पर इसको इधर गुना कर देंगे तो ये उल्टा हो जाएगा, पाँच बटे तीन हो जाएगा। तीन से काट देंगे, सोलह तीन अड़तालीस, ये जीरो सोलह पचे अस्सी और एक जीरो, मतलब एक भाग, एक, एक यहाँ क्या माने थे, एक देखिए एक मतलब पूरा भाग था इसका, पूरा भाग, ठीक है। अब उसके पास जो है आठ सौ रुपया शेष बच रहा है। देखिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। यदि आपको एक समझ में नहीं आता है तो इसको आप ऐसे भी बना सकते हैं कि मान लेते हैं उसके पास एक्स धन था, ठीक है, एक्स था तो उसके बाद उसने क्या किया, बीस परसेंट खर्चा कर दिया, तो एक्स का बीस परसेंट निकाल सकते हैं, एक्स का बीस परसेंट, ये दिस टाइप करके ये आ जाएगा एक बटे पाँच, ठीक है, मतलब एक्स माइनस एक्स बटे पाँच, यहाँ भी करेंगे पाँच एक्स में एक जाएगा तो चार एक्स बटे पाँच, इस तरह भी आप बना सकते हैं। देखिए सेम आएगा, यहाँ पर हम लोग का क्या आया था फोर बटे पाँच, तो यहाँ फोर एक्स सिर्फ एक्स आएगा, यहाँ कुछ नहीं तो वन छुपा हुआ है ना, जो वन हम लोग माने हैं उसी तरह एक्स छुपा हुआ रहेगा। अब आप फिर निकालेंगे कि, कि इसका इसने क्या किया था, पच्चीस परसेंट खर्च कर दिया था, तो इसका पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो इतना ही आएगा, सिर्फ यहाँ पर एक्स रहेगा, ठीक है। तो ऐसे भी आप बना सकते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न। ये नेक्स्ट प्रश्न दिया गया है, किसी संख्या के ये 0.2 परसेंट तथा उस संख्या के दसवें भाग का अंतर, ठीक है, यहाँ पर दिया हुआ है एक सौ छियानवे के पचास परसेंट के बराबर है, तो वह संख्या ज्ञात करिए, ठीक है, वो संख्या ज्ञात करने के लिए बोल रहा है। देखिए इस तरह का जब भी प्रश्न आए कि किसी भी संख्या के दिया हुआ इतना परसेंट तथा उस संख्या के दसवें भाग पंद्रहवें भाग जो भी रहेगा, तो सीधा क्या कर देना है आपको, ये दसवें जो भाग रहेगा उसको प्रतिशत में कर देना है और माइनस ये प्रतिशत में घटा देना है जीरो पॉइंट टू परसेंट के बराबर एक सौ छियानवे के पचास परसेंट, एक सौ छियानवे का पचास परसेंट का मने गुना पचास परसेंट मने बटे हंड्रेड, ठीक है। अब इसको यहाँ पर घटा देंगे तो यहाँ पर देखिए सिंपल कितना दस में जीरो पॉइंट टू घट जाएगा तो कितना बचेगा, नाइन पॉइंट एट बचेगा। और यहाँ पर ये इसको काट देंगे, ठीक है, पाँच दूना दस और दो से इसको काट देंगे, अड़तालीस दूना छियानवे होता है, ये अड़तालीस आ गया। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, ये ninety eight, nine point eight बराबर आ गया ये मेरा, और यहाँ पर ये अड़तालीस हो गया और ये कुछ मिस्टेक हो रहा है, यहाँ पर होगा अंठानवे दूना एक सौ छियानवे होगा, ठीक है। ये नौ दूना आठ दूना सोलह छः, नौ दूना अठारह एक उन्नीस होगा। अब देखिए यहाँ पर हम लोग के पास ये बचा, अब जो यहाँ पर बचेगा क्या करना है, देखिए ये उधर चला जाएगा तो यहाँ पर वन बराबर लिख सकते हैं नाइन्टी एट बटा में ये वन पॉइंट नाइन और यहाँ गुना कर देना है सौ से, ठीक है। ये दशमलव उड़ जाएगा तो एक जीरो यहाँ और चला जाएगा, ये जीरो कहाँ चला जाएगा ऊपर, इससे ये कट गया, ये एक जीरो ऊपर चला जाएगा, सौ गुने दस बराबर कितना आ जाएगा, एक हज़ार आ जाएगा, ठीक है। ये इसका आंसर आ जाएगा। यहाँ वन का मीनिंग हुआ कि ये वो संख्या को दर्शा रहा है, ठीक है, जो संख्या हम लोग को निकालना था वो संख्या को दर्शा रहा है। तो कितना आ जाएगा, एक हज़ार आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो इस तरह के प्रश्न को देखिए, बहुत कठिन प्रश्न है, इसको आप बनाइएगा तो बहुत लंबा बनेगा, लेकिन बस ट्रिक से जितना भाग बोलेगा उतना परसेंट कर देना है और माइनस में ये जीरो पॉइंट टू परसेंट कर देना है और बराबर एक सौ छियानवे के पचास प्रतिशत, तो पचास बटे सौ करके बराबर कर देना है और यहाँ वन बराबर निकाल देना है, लास्ट में यहाँ प्रतिशत में लाने के लिए सौ से गुना कर देना है, ठीक है। तो आपको आ जाएगा यहाँ पर, क्योंकि ये प्रतिशत में निकल रहा था इसलिए इसको ट्रिक है कि सौ से गुना करना पड़ेगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। देखिए बोल रहा है एक्स में एक्स का चौदह परसेंट जोड़ देने पर परिणाम एक्स को किस संख्या से गुना करने के तुल्य होगा, किस संख्या से गुना करने के तुल्य होगा, ठीक है। तो देखिए जब भी इस तरह का प्रश्न आएगा तो क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर एक्स लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर बोल रहा है एक्स का चौदह परसेंट, तो एक्स का चौदह परसेंट हो जाएगा ये चौदह बटे ये सौ हो जाएगा, ठीक है। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक्स प्लस ये चौदह एक्स बटे ये हंड्रेड। यहाँ पर देखिए इसका एलसीएम ले लेंगे तो ये हो जाएगा सौ एक्स प्लस चौदह एक्स और ये बटा में हो जाएगा सौ, तो ये हो जाएगा एक सौ चौदह, ये हो जाएगा एक सौ चौदह एक्स बटे सौ। इसको आगे बढ़ाएंगे, देखिए दो अंक के बाद दशमलव चला जाएगा one point one four into x. तो देखिए वो संख्या क्या था, एक्स में था, तो बोल रहा था एक्स को किस संख्या से गुना करने के तुल्य होगा। तो देखिए इतना से गुना कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर, इतना वन पॉइंट वन फोर से एक्स को गुना हो रहा है, तो यहाँ पर वन पॉइंट वन फोर इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये देखिए प्रश्न नंबर सेवन बोल रहा है एक्स में एक्स का पंद्रह परसेंट जोड़ देने पर परिणाम एक्स को किस संख्या से गुना करने के तुल्य होगा, ठीक है। तो यहाँ पर इसको आप ऊपर वाला प्रश्न जिस तरह से बना ये बना के आप इसका आंसर कमेंट में दीजिएगा, ठीक है।